हेलो स्टूडेंट, स्वागत है आप सभी का आपके अपने चैनल gaur classes पर। gaur classes यानी मैथ्स भी एंड मस्ती भी। तो बच्चों आज की जो क्लास है उसमें हम डिस्कस करने वाले हैं सीयूईटी का जो syllabus इस साल आपको दिया गया है उस syllabus में क्या है, क्या क्या ऐसी चीजें हैं जो आपकी क्लास ट्वेल्थ से डिफरेंट है, जो आपने ट्वेल्थ में भी एग्जाम दिया है उससे क्या डिफरेंट है और क्या उससे सेम है, क्या ऐसी चीजें हैं जो आपको थोड़ा दोबारा पढ़नी पड़ेंगी, क्या ऐसी चीजें हैं जो आपको बिल्कुल नहीं पढ़नी पड़ेंगी। तो ये सारा का सारा हम syllabus डिस्कस करने वाले हैं और उसके बाद जल्दी ही एक दो दिन के अंदर आपकी जो सीयूईटी की क्लासेज हैं यूट्यूब पर भी स्टार्ट हो जाएंगी। पेड बैच हमारा ऑलरेडी स्टार्ट हो चुका है, अगर आप वो ज्वाइन करना चाहते हैं तो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में उसका लिंक आपको दिया हुआ है, वहां पर जाके आप उसको ज्वाइन कर सकते हैं और पेड क्लासेस का जो बेनिफिट है वो आप वहां पर ले सकते हैं। ठीक है, अब बाकी यूट्यूब पर जो क्लासेस हैं दो तीन दिन के अंदर ही वो स्टार्ट हो जाएंगी। तो अब syllabus के बारे में डिस्कस करते हैं कि syllabus आपको क्या-क्या इसमें दिया हुआ है। ठीक है, अगर हम बात करें syllabus से रिलेटेड तो थोड़ा सा syllabus जो पहले आया था और बाद में एक syllabus और आया तो थोड़ा सा उसमें चेंज है। अगर आपके पास पहले वाला syllabus हो तो अपडेट हो जाना। ठीक है, अब यहाँ पर क्या कहता है कि there will be one question paper which will contain two section, section A and section B. अब सेक्शन बी को दो पार्ट्स में डिवाइड कर दिया गया, B one and B two. Section A will have 15 question covering both maths and applied maths which will be compulsory for all candidate. तो सेक्शन ए है उसके अंदर 15 क्वेश्चन होंगे जो कि मैथ्स और applied maths दोनों के स्टूडेंट्स के लिए सेम क्वेश्चन होंगे और कंपलसरी सेक्शन होगा। यानी यहाँ पर जो 15 क्वेश्चंस आप करने वाले हो वहां आपको कोई चॉइस नहीं मिलने वाली है, आपको ये सारे के सारे क्वेश्चन अटेम्प्ट करने ही गए। उसके बाद चलते हैं हम सेक्शन बी पर। सेक्शन बी में जो बी वन बी टू दो पार्ट किए गए हैं। सेक्शन बी वन में कहता है will have 35 question from mathematics out of which 25 question need to be attempted. 35 questions में से आपको 25 क्वेश्चन यहां पर करने हैं अगर आपके पास मैथमेटिक्स है। अगर आपके पास applied mathematics है तो आपको सेक्शन बी टू यहां पर सेलेक्ट करना है और इसमें applied mathematics के आपको 35 में से 25 क्वेश्चंस करने हैं। यानी 25 क्वेश्चंस यहाँ पर करने हैं, 15 क्वेश्चन यहाँ पर करने हैं, टोटल मिलाकर आपको 40 क्वेश्चंस अटेम्प्ट करने हैं और उसके लिए आपको 1 आवर का टाइम दिया जाएगा। ठीक है, अब यहाँ पर आपको ध्यान देने वाली बात यह है, लास्ट ईयर बहुत से स्टूडेंट के साथ एक गड़बड़ हो गई थी कि वो applied mathematics के स्टूडेंट थे, उन्होंने सेलेक्ट कर दिया मैथमेटिक्स। यानी जब सेक्शन बी वन और बी टू में आप जाते हैं तो वहां पर आपसे सिलेक्शन करवाया जाता है, आपसे पूछा जाता है कि आपको applied mathematics का पेपर देना है या फिर अप्लाई, अ, मैथमेटिक्स का पेपर देना है। पूछने का मतलब टीचर आके नहीं पूछेगा आपसे कि आपको क्या देना है, आपकी स्क्रीन पर आपके पास दो ऑप्शन आएंगे, आपको एक ऑप्शन उसमें से सिलेक्ट करना है। तो वहां पर थोड़ा ध्यान देना, देने वाली बात है कि आप अगर applied mathematics के स्टूडेंट हैं तो सेक्शन बी टू आपको सिलेक्ट करना है और अगर आप अप्लाइड, अ, कोर मैथमेटिक्स के स्टूडेंट हैं तो आपको बी वन सिलेक्ट करना है। यहाँ पर बिल्कुल भी गलती मत करना। लास्ट ईयर बहुत से स्टूडेंट्स ने ऐसी गलती करी थी जो मैथमेटिक्स का पेपर देने गए थे लेकिन एक्चुअली में उन्हें अप्लाइड का देना पड़ गया। एक बार आप सिलेक्ट कर दोगे तो वो चेंज नहीं हो सकता, तो ये बहुत बड़ी चीज है, तो ध्यान से इसको सिलेक्ट करना कि आपने बी वन देना है या बी टू देना है। उसके बाद आते हैं हम इसके syllabus पर।
और सेक्शन ए का जो syllabus है वो दोनों के लिए कंबाइंड है, कोर मैथमेटिक्स और applied mathematics दोनों के लिए सेम syllabus है। तो पहला जो इसमें टॉपिक आपको दिया है अलजेब्रा, जिसमें matrices and type of matrices, equality of matrices, transpose of matrices, symmetric and skew symmetric matrices and algebra of matrices. Algebra of matrices में मैट्रिसेस को प्लस करना है, माइनस करना है, मल्टीप्लाई करना है, तो ये सब चीजें अलजेब्रा के अंदर आ गई। यानी ये सारा का सारा पोर्शन आपने क्लास ट्वेल्थ में पढ़ा हुआ है। कंसेप्ट वाइज आपको नया कुछ नहीं करना है, बस आपको एमसीक्यूज प्रैक्टिस करने हैं इसके। उसके बाद आते हैं हम डिटर्मिनेंट पर। डिटर्मिनेंट में इनवर्स, डिटर्मिनेंट तो करना ही करना, उसमें इनवर्स ऑफ मैट्रिक्स और solving of simultaneous equation using matrix method. तो यहाँ पर आपको प्रॉपर्टीज नहीं करनी, कोई कंफ्यूजन नहीं है, प्रॉपर्टीज के बारे में कोई यहाँ पर जिक्र नहीं है, तो आपको सिर्फ डिटर्मिनेंट निकालना आना चाहिए, आपको एडजॉइंट निकालना आना चाहिए, क्योंकि जब तक एडजॉइंट आपको नहीं आएगा आप उसका इनवर्स भी नहीं निकाल पाओगे। इनवर्स निकालने के लिए आपको मैट्रिक्स मेथड ही एक पढ़ना है, क्रैमर रूल आपको पढ़ने की जरूरत नहीं है, क्योंकि जब आप इक्वेशंस को सॉल्व करोगे तो वहां पर आप किसी भी मेथड से सॉल्व कर लो वैसे तो, और मेथड में यहाँ पर आपको मैट्रिक्स मेथड ही यहाँ पर स्पेसिफाई किया गया है, यानी क्रैमर रूल आप छोड़ देंगे डिटर्मिनेंट में से, और प्रॉपर्टीज वाले क्वेश्चन भी आप छोड़ देंगे। बस प्रॉपर्टीज में कुछ सिंपल प्रॉपर्टीज आप जरूर पढ़ लेना जिसमें आप डिटर्मिनेंट को सॉल्व करने में आपको हेल्प मिलेगी, डिटर्मिनेंट जिसमें आपका छोटा हो जाता है, इस तरह की प्रॉपर्टी जरूर पढ़ लेना, अदरवाइज बाकी और कुछ इसमें करने की जरूरत नहीं है। उसके बाद हम आते हैं नेक्स्ट टॉपिक पर जो कि कैलकुलस है। ठीक है, बड़ा इंटरेस्टिंग टॉपिक है और क्लास ट्वेल्थ में मतलब सरप्राइजिंगली बहुत कम क्वेश्चन इसके कैलकुलस के थे। कैलकुलस कह सकते हैं इंटीग्रेशन के कम क्वेश्चन थे, कैलकुलस के तो पूरे 15 मार्क्स के थे, लेकिन इंटीग्रेशन का उसमें बहुत कम पोर्शन था। लेकिन ऐसा जरूरी नहीं है कि एनटीए के पेपर में भी ऐसा हो। तो अगर आपने पहले इंटीग्रेशन की तैयारी बहुत अच्छे से करी हुई है तो आपको यहाँ पर जरूर बेनिफिट इसका मिलेगा। तो कैलकुलस में क्या-क्या है, आपको हायर ऑर्डर डेरिवेटिव करना है। इसके अलावा यहाँ पर इम्प्लिसिट डेरिवेटिव, पैरामीट्रिक फंक्शन ऐसा कुछ यहाँ पर नहीं है, मतलब आप वाला पार्ट स्किप कर सकते हो। लॉगरिथमिक डिफरेंशिएशन फिर भी आप कर लेना क्योंकि आगे उसको एप्लीकेशन वगैरह क्वेश्चन में आपको काम आएगा। ठीक है, लेकिन आप पैरामीट्रिक फंक्शन और इसके अलावा जो इम्प्लिसिट डिफरेंशिएशन है वो आप इसमें छोड़ सकते हो। तो हायर ऑर्डर डेरिवेटिव करना है, टेंजेंट नॉर्मल करना है, इसमें रेट ऑफ चेंज नहीं है, जो क्लास ट्वेल्थ में आपने पढ़ा था रेट ऑफ चेंज वो इसमें नहीं है, उसको स्किप कर सकते हैं। टेंजेंट नॉर्मल के बाद इंक्रीजिंग डिक्रीजिंग है, मैक्सिमा मिनिमा है, यानी ये सब वाला पोर्शन हमारा उसके अंदर था। अब इसके आप कहोगे सर बाकी इसमें और भी चीजें थी, वो आपके अप्लाइड वाले सेक्शन में आएगी, ये, ये कंबाइंड सेक्शन है, इसमें वो नहीं आएगा। मैक्सिमा मिनिमा, और ये हो गया हमारा इंटीग्रेशन में indefinite integral of simple function. ठीक है, सिंपल फंक्शन के इंटीग्रेशन करने, ज्यादा कॉम्प्लिकेटेड फंक्शन नहीं करने, स्पेशल इंटीग्रल नहीं करना।
इवेल्युएशन ऑफ इनडेफिनेट इंटीग्रल, कैसे उनको इवेल्युएट करते हैं, डेफिनेट इंटीग्रल्स में वैल्यू कैसे निकालते हैं, कैसे हम लिमिट्स अप्लाई करते हैं, ये सब आपको करना है इंटीग्रेशन में। उसके बाद application of integration as area under the curve, यानी ये पोर्शन आपको एक्स्ट्रा करना पड़ेगा। एप्लीकेशन ऑफ इंटीग्रल में area under the curve, curve का एरिया हम कैसे निकालेंगे, ये आपने क्लास ट्वेल्थ में नहीं पढ़ा था, तो ये आपको अब यहाँ पर करना पड़ेगा। डिफरेंशियल इक्वेशन पे चलते हैं। Order and degree of differential equation, formulating and solving of differential equation with variable separable, दोनों पोर्शन हमने इसमें किए थे क्लास ट्वेल्थ के अंदर, तो वही चीज आपको यहाँ पर करनी है। फॉर्मेशन भी करनी है, सॉल्यूशन भी करना है डिफरेंशियल इक्वेशन का। वेरिएबल सेपरेबल मेथड भी यहाँ पर दिया हुआ है, यानी जो आपने क्लास ट्वेल्थ में किया था उसमें से ग्रोथ एंड डी के मॉडल को छोड़ देना, बाकी सब कुछ यहाँ पर करना है। प्रोबेबिलिटी डिस्ट्रीब्यूशन में आप जाएंगे तो random variable and its probability distribution, expected value of a random variable, variance and standard deviation of a random variable and binomial distribution. इसमें पॉइजन और नॉर्मल डिस्ट्रीब्यूशन नहीं है, तो वो आपको नहीं करना प्रोबेबिलिटी डिस्ट्रीब्यूशन में, ठीक है। यानी स्टार्टिंग के जो दो टॉपिक थे, प्रोबेबिलिटी डिस्ट्रीब्यूशन और बाइनोमियल डिस्ट्रीब्यूशन के मीन, वेरिएंस, स्टैंडर्ड डेविएशन कैसे निकालते हैं, बस इतना ही आपको प्रोबेबिलिटी में करना है। लीनियर प्रोग्रामिंग सारा कुछ ही करना है, बस इसमें आपको, अ, जो दो मेथड थे अलग अलग, corner point method of ISO profit and cost, तो उसमें से अगर आप एक मेथड को भी अच्छी तरह से कर लेंगे और बेटर है कि कॉर्नर पॉइंट मेथड करो, क्योंकि ये कंबाइंड पोर्शन है और कोर मैथमेटिक्स में ISO profit and cost, cost method नहीं था, तो क्वेश्चन कॉर्नर पॉइंट मेथड से ही इसमें आएंगे, तो वो वाला मेथड आप जरूर कर लेना, ठीक है। यहाँ पर ऐसा कुछ स्पेसिफाई है नहीं, बस आपको फीजिबल रीजन, इनफीजिबल रीजन क्या होते हैं, ऑप्टिमल फीजिबल सॉल्यूशन क्या होता है, ग्राफिकल मेथड, जो जो इसके बेसिक्स हैं वही सब आपको दिया हुआ है। यानी आपको एलपीपी कंप्लीट कर लेना, ISO profit and cost method आप इसमें स्किप कर सकते हैं। तो ये वो पोर्शन था जो अप्लाइड मैथमेटिक्स और कोर मैथमेटिक्स दोनों के स्टूडेंट्स के लिए था। अब हम वो डिस्कस करते हैं जो सिर्फ अप्लाइड मैथमेटिक्स वाले स्टूडेंट्स के लिए था, क्योंकि ये वीडियो स्पेशली applied maths के syllabus के लिए ही हम बना रहे हैं। तो applied mathematics के लिए हमें जाना पड़ेगा सेक्शन बी टू पर। ये बी वन है, मैथमेटिक्स है, ये आपको सिलेक्ट नहीं करना, ध्यान रखना, गलती मत कर देना, फिर आके कहोगे कि सर हमने तो वो सिलेक्ट कर दिया, अब हमारा क्या होगा। फिर भैया तुम्हारा कुछ नहीं हो सकता, अगर गलती कर दी तो फिर तुम्हारा कुछ नहीं हो सकता, फिर तो जो होना है एग्जामिनर को करना है, और वो भी क्या करेगा, एमसीक्यू है तो आपको मार्क्स तो मिलने नहीं है, फिर तुक्के तुक्के पे करके आओगे उसका कोई फायदा नहीं। अब आ जाते हैं सेक्शन बी टू पे, जो प्योरली applied mathematics का पार्ट है। इसमें जो सब पहला जो चैप्टर आपने पढ़ा था नंबर क्वांटिफिकेशन एंड न्यूमेरिकल एप्लीकेशन, वही टॉपिक हमें यहाँ पर पहले करना है। अब उसके अंदर हमने क्या क्या पढ़ा था, मॉडुलो अर्थमेटिक पढ़ा था क्लास ट्वेल्थ में, कांग्रेस मॉडुलो पढ़ा था क्लास ट्वेल्थ में, एलिगेशन मिक्सर पढ़ा था क्लास ट्वेल्थ में, न्यूमेरिकल प्रॉब्लम पढ़ी थी क्लास ट्वेल्थ में, बोट्स एंड स्ट्रीम्स पढ़ा था क्लास ट्वेल्व में, पाइप एंड सिस्टम पढ़ा था, रेसिडेंट गेम्स पढ़ा था, पार्टनरशिप नहीं पढ़ा था, पार्टनरशिप नहीं पढ़ा था आपने, ध्यान है, ठीक है, ध्यान दो, आपने पार्टनरशिप नहीं पढ़ा था, तो पार्टनरशिप आपको इस टॉपिक में एक्स्ट्रा करना पड़ेगा, ठीक है। बाकी सारा पोर्शन वही है जो आपने क्लास ट्वेल्थ में पढ़ा था। उसके बाद न्यूमेरिकल इनइक्वलिटीज, ये भी हमने क्लास ट्वेल्थ में पढ़ा हुआ है, तो नया चीज में कुछ नहीं है, सारा कुछ वही है, कुछ भी क्लास ट्वेल्थ से अलग नहीं है, ठीक है, सिर्फ पार्टनरशिप आपको इसमें एक्स्ट्रा करना है। उसके बाद आते हैं हम एल्जेब्रा पे। एल्जेब्रा में फिर वही matrices and type of matrices, क्या मैट्रिसेस क्या होती है, किस किस टाइप की मैट्रिसेस होती हैं, इक्वलिटी ऑफ मैट्रिसेस क्या होता है, transpose of matrices, matrices and the skew symmetric matrices, ये सब जो सेक्शन ए में था वही यहाँ पर आपको रिपीट कर रखा है, यानी सेक्शन बी में भी मैट्रिसेस के क्वेश्चन आ सकते हैं। उसके बाद आते हैं कैलकुलेशन पर। यहाँ पर देखो डिटर्मिनेंट नहीं है, सेक्शन बी टू में डिटर्मिनेंट नहीं है, यानी डिटर्मिनेंट का जो भी क्वेश्चन आना है सेक्शन ए में आना है। कैलकुलस पे हम चलते हैं तो वही हायर ऑर्डर डेरिवेटिव है। उसके बाद यहाँ पर जो एप्लीकेशन वाला पार्ट था वो यहाँ पर आ गया, marginal cost and marginal revenue function. क्या मार्जिनल कॉस्ट होती है, क्या मार्जिनल रेवेन्यू होता है, कैसे हम उसको निकालते हैं, ये सब हमें यहाँ पर पढ़ना है। मैक्सिमा मिनिमा ये ऑलरेडी सेक्शन ए में भी था और सेक्शन बी में भी आ गया। सेक्शन बी में एप्लीकेशन बेस्ड क्वेश्चंस में ज्यादा ये आ सकता है, ठीक है। तो टॉपिक तो सेम ही है। उसके बाद आते हैं प्रोबेबिलिटी डिस्ट्रीब्यूशन। तो प्रोबेबिलिटी डिस्ट्रीब्यूशन इसमें मैथमेटिकल एक्सपेक्टेशन और वेरिएंस सिर्फ इतना ही यहाँ पर दिया हुआ है, यानी यहाँ पर एक ही टॉपिक है, लेकिन सेक्शन ए में दो टॉपिक थे, बाइनोमियल डिस्ट्रीब्यूशन भी था, यानी कुल मिलाकर हमें प्रोबेबिलिटी डिस्ट्रीब्यूशन और बाइनोमियल डिस्ट्रीब्यूशन ये दोनों टॉपिक ही करने हैं। उसके बाद इंडेक्स नंबर, इंडेक्स नंबर में आपने इंडेक्स नंबर तो पढ़ा ही नहीं है क्लास ट्वेल्थ में, इंडेक्स नंबर तो सीबीएसई ने बिल्कुल साफ कर दिया था, सिर्फ टाइम बेस्ड डाटा था, लेकिन अब आपको टाइम बेस्ड डाटा तो पढ़ना ही पढ़ना है, साथ में इंडेक्स नंबर भी पढ़ना है, कैसे इंडेक्स नंबर बनाते हैं, कौन कौन से इंडेक्स नंबर होते हैं, उनके सारे फार्मूलाज, ये सब आपको यहाँ पर पढ़ना पड़ेगा, ठीक है। उसके बाद जो अगला यहाँ पर यूनिट है, लास्ट ईयर भी यूनिट यहाँ पर गलत लिखी हुई थी, ऐसे ही लिखी हुई थी, और इस साल भी कोई चेंज नहीं किया। एनटीए भी वही सुस्त है बिल्कुल, ठीक है, इस मामले में तो कहूंगा कि बिल्कुल सुस्त है। यहाँ पर इन्फ्रेंशियल स्टेट्स ये टॉपिक था, लास्ट ईयर भी ऐसे ही लिखा हुआ था, इस साल भी उन्होंने ऐसे लिखा छोड़ दिया, कोई इसमें चेंज नहीं करा। तो ये इन्फ्रेंशियल स्टेट्स है, इसको काट के बेशक आप ठीक कर लेना। अब इन्फ्रेंशियल स्टेट्स में क्लास ट्वेल्व में बहुत सारा कंफ्यूजन था, ये करना है या नहीं करना, ये कर, ये छोड़ना है या नहीं छोड़ना, यहाँ पर ऐसा कुछ नहीं है, सिर्फ आपको थ्योरी पार्ट करना और कुछ नहीं करना। यानी टी टेस्ट यहाँ पर कोई काम नहीं है, यहाँ पर एस्टिमेशन का कोई काम नहीं है, यहाँ पर जेड टेस्ट का कोई काम नहीं है, यानी उनकी जो वैल्यूज हम निकालते हैं तो कुछ नहीं करना, सिर्फ यहाँ पर सारी की सारी थ्योरीज आपको पढ़नी है। पॉपुलेशन सैंपल क्या होता है, उनके बीच में डिफरेंस क्या होता है, पैरामीटर स्टैटिस्टिक्स क्या होता है, स्टैटिस्टिकल इन्फ्रेंसेस क्या होता है, ठीक है, उन सब की आपको सिर्फ थ्योरी पढ़नी है, ठीक है। सेंट्रल लिमिट थ्योरम आपको पढ़नी है और, और इसमें कुछ नहीं पढ़ना, बस इतना ही करना है, ठीक। उसके बाद फिर index number time based data दे दिया, तो उसने टाइम सीरीज यहाँ पर दे दिया, पीछे इंडेक्स नंबर दे रखा था, ठीक है। चलो जो भी है जैसा भी है दिया हुआ है, हमें मतलब ये है कि हमें टाइम, टाइम सीरीज करनी है और इंडेक्स नंबर करना है, और टाइम सीरीज में भी हमें सिर्फ यूनिवेरिएट डाटा करना है, बाईवेरिएट डाटा नहीं करना, यूनिवेरिएट डाटा करना है, ठीक है। मतलब सिंगल डाटा के जो क्वेश्चन है वो करना है।
बात आती है फाइनेंशियल मैथमेटिक्स। फाइनेंशियल मैथमेटिक्स में परपेचुटी क्लास ट्वेल्थ का पढ़ा हुआ है, सिंकिंग फंड भी क्लास ट्वेल्थ में पढ़ा हुआ है, valuation of bond class twelfth में नहीं पढ़ा हुआ, ठीक है। ये बिल्कुल आपको फ्रेश पढ़ना पड़ेगा, अच्छे से पढ़ना पड़ेगा ताकि आप इसको बेसिक के साथ समझ सको। Calculation of EMI class twelfth का टॉपिक है, लीनियर मेथड ऑफ डेप्रिसिएशन ये भी क्लास ट्वेल्थ, ट्वेल्थ का टॉपिक है। यानी क्लास ट्वेल्थ में से अगर मैं बात करूं तो nominal rate of interest, effective rate of interest, CAGR, ये सब आपको यहाँ पर नहीं पढ़ना। बाकी परपेचुटी, सिंकिंग फंड, ईएमआई और डेप्रिसिएशन, ये सारा टॉपिक आपको यहाँ पर पढ़ने हैं। इसके अलावा एक्स्ट्रा ऐड कर दिया गया यहाँ पर बॉन्ड के बारे में। उसके बाद आता है एलपीबी, वही सेम चीजें हैं एलपीबी में जो सेक्शन ए में थी वही सेक्शन बी में है। मतलब आपको एलपीबी में सारा कुछ पढ़ना है, बस ISO profit and cost method आप छोड़ देंगे। तो ये सारा आपका syllabus था, ठीक है, ये सारा आपका syllabus था CUET applied mathematics का। अब इसके अकॉर्डिंग आपको अपनी प्रिपरेशन स्टार्ट कर देनी है और होपफुली आप लोगों ने स्टार्ट कर दी होगी, ठीक है। यूट्यूब पर वीडियो एक दो दिन के अंदर आना स्टार्ट हो जाएंगे, लेकिन तब तक आप जो लास्ट ईयर की वीडियोस थी आप उनसे भी अपनी प्रिपरेशन स्टार्ट कर सकते हैं, क्योंकि लास्ट ईयर भी syllabus ऑलमोस्ट सेम ही था, इस साल भी वही syllabus है, तो syllabus में कोई चेंज नहीं है। तो आप अपनी प्रिपरेशन के लिए वेट बिल्कुल मत करो। मैं कोशिश करूंगा जल्दी से जल्दी वीडियोस अपलोड करने की, लेकिन आप टाइम अपना बिल्कुल भी वेस्ट ना करें। लास्ट ईयर की वीडियोस है उनसे अपनी प्रिपरेशन आप करना स्टार्ट कर दीजिए। और अगर आप पेड बैच ज्वाइन करना चाहते हैं तो उसमें आपका स्वागत है। अभी भी आप वो बैच ज्वाइन कर सकते हैं। ऑलरेडी चार पाँच दिन की क्लासेस हो चुकी हैं, लेकिन वो क्लासेस सारी आपको एज ए रिकॉर्डेड फॉर्म मिल स-, मिल जाएंगी। इसके अलावा जो भी पेड, पेड बैच के स्टूडेंट थे, वैसे तो हमने ऑफर में डिसाइड किया था कि फर्स्ट हंड्रेड स्टूडेंट्स को हम मॉक टेस्ट सीरीज देंगे, लेकिन अब जितने भी स्टूडेंट्स हैं क्लास के अंदर हंड्रेड से ऊपर ही हो चुके हैं, लेकिन जितने भी स्टूडेंट्स हैं उन सभी को फ्री मॉक टेस्ट सीरीज जरूर दी जाएगी। चाहे आपने वन फिफ्टी वन स्टूडेंट हो आप, या वन ट्वेंटी स्टूडेंट हो, या टू हंड्रेड स्टूडेंट हो, आप सभी को फ्री मॉक टेस्ट सीरीज जरूर दी जाएगी ताकि आपकी प्रिपरेशन और अच्छे से हो सके। आप जैसे सीबीटी पेपर आप देते हैं वैसे ही आप मॉक टेस्ट में आप क्वेश्चन अटेम्प्ट करेंगे, उसी के साथ आपको उनका सोल्यूशन भी मिल जाएगा और एक्सप्लेनेशन भी मिल जाएगा। तो आपकी जो CUET की प्रिपरेशन है उसमें पूरी तरह से हमारा सपोर्ट आपके साथ है, ठीक है, अभी तक बना रहा है और आगे भी बना रहेगा। बस आप वीडियोस को देखते रहिए, चैनल को लाइक कीजिए, सब्सक्राइब करके रखिए, बेल आइकन को प्रेस करके रखिए। आगे आने वाले दिनों में बहुत इंपॉर्टेंट वीडियोस आपको मिलने वाली हैं, ताकि वो आपको लगातार मिलती रहें, कोई भी वीडियोस में मिस ना हो। तो आज की इस वीडियो में इतना ही। Thanks to all of you.
Jungle.